आज देश में लोक सभा चुनाव की तारिखों का एलान किया जाएगा ये आम चुनाव साथ चरणों में हो सकते हैं तारिखों के एलान के पाद देश भर में आचार सहीता सक्रिय हो जाएगी आईए जानते हैं आचार सहीता लागो होने के बाद क्या क्या होगा और क्या क्या नहीं होगा आचार सहीता लागो होने के बाद अगले 24 घंटे में सभी सरकारी संपत्यों पर लगे प्राचार सामगरे हटा दी जाएगी ये काम चुनाव आयों की राज्वेकाई के माध्यम से जला प्रशwartsan की देखरेक में कराये जाएगा इसी प्रकार जिन निर्मार या अन्य कारियों में टेंडर पुरी जारी हो चुके हैं और वर्क ओर्डर जारी हो चुके हुगे लेकिन काम शुरू नहीं हो पाया, वो शुरू नहीं होगा, ऐसे ही कई अन्य बदला भी आचवार सहिता के बाद नजर आएगा सभी सरकारे संपत्यों से 24 गंटे के अंदर समस्त प्रचवार सामगरी, पोस्टर, बैनर, पंपलेट हटाए जाएंगे सरकारी कारियालियो, सभागारो, अधिकारियों के कक्षों में लगी सभी जीवीत राजनिताओं की फोटो भी रहतेगी कीवल राश्टपती, राज्यपाल की फोटो लगी रह सकती है सभी पब्लिक प्लेस, बस स्टैंड, सडक सालवजनिक चौरा हो, बिजली के खंबे, अंदर पास इत्यादी से 48 घंटे के अंदर समस्त प्रचवार सामगरी, पोस्टर, बैनर, पंपलेट हटाए जाएंगे अपनी निजी मकान पर बैनर, जहंडा, कटाउट्स, इन सब चीजों पर कोई प्रतिबंद नहीं है बाशर्ते मकान मालिक की स्विकृति से किया हो अधिक्तम तीन जहंडे लगा सकते हैं, उमीदवार अपने मकान मालिक की लिखी तनुमती के बाद ही घर पर अपनी प्रचार सामगरी लगा सकता है जिसकी रेटर्निंग अफसर को जानकारी देनी होगी, नहीं तो 500 रूपे जुर्माना लगेगा ऐसे काम जिनका टेंडर निकलने के बाद वर्क ओर्डर हो चुका है लेकिन मौके पर किसी कारण अम शुरू नहीं हुआ हो वो इस दोरान शुरू नहीं किये जा सकते ऐसे काम जो मौके पर भहुतिक रूप से शुरू हो चुके हैं वो जारी रहेंगे निजी वाहन पर बिना किसी जोर जबरजस्ती के ज़ंडा स्टीकर लगया जा सकेगा बाशर्ते वो मोटर वीकल आक्ट का उलंगन ना हो दोपईया वाहन से प्रचार के लिए आरो से अनुमती जरूरी होगी जिस पर एक ज़ंडा लगाने के चूट होगी इरिक्षा, तिपईया वाहन आवं चौपईया वाहन पर भी कोई बैनर मानने नहीं है चुनाव वाले दिन बोटर अपने पोलिंग बूट से 200 मीटर दूरी तक वाहन ले जा सकते हैं पोलिंग बूट के 100 मीटर की दूरी में निर्वाचन संबंदी अधिकारी करमचारियों को छोड़ कर अन्य सभी व्यक्तियों का मोबाइल फोन का इस्तमाल पर भी मना ही है किसी भी रेलिय चन सभा में उमीदवार द्वारा टोपी मुखोटा सकाफ आदी बाटा जा सकता है जिसको उमीदवार के खर्चे में जोड़ा जाएगा परन्तु साड़ी दोती शर्ट आदी बाटे नहीं जा सकते इसे प्रकार देवी देवताओं के फोटो वाले स्टीकर डाइरी कलिंडर आदी बाटा जाना प्रतिबंदित है ऐसा किया जाना धारा 171 BIPC की तहत मतदाता को रिश्वत लेने की श्रणी में आता है तो ये रही आचाय सहीता की संबंदित को जानकारियां उमीद करते हैं आपको अच्छा लगा होगा